Good morning, dear students. Today we shall continue with the chapter under which we shall cover today Ghiyas-Ud-Din Balban. सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। रजिया बेगम या रजिया सुल्ताना ने 1236 से 1240 तक शासन किया था। चार वर्ष की अल्प अवधि के दौरान उसने दिल्ली सल्तनत को पुनः सुदृढ़ और संगठित करने का प्रयास किया था, लेकिन उसके पश्चात जो बहराम शाह है या मसूद है या नासिरुद्दीन मोहम्मद है, ये अयोग्य सिद्ध हुए और वो दिल्ली सल्तनत को लड़खड़ाने से नहीं बचा सके। बहराम शाह जिसने कि 1240 से 1242 तक शासन किया दो वर्ष के लिए, उस समय दिल्ली सल्तनत जो है वो षड्यंत्रकारियों का अखाड़ा बन चुका था। मसूद ने 1242 से 1246 तक केवल चार वर्ष तक उसने भी शासन किया, लेकिन संपूर्ण शक्तियां अमीरों, सामंतों, तुर्कों और सरदारों के हाथों में थी। नासिरुद्दीन मोहम्मद ने भी 1246 से 1266 तक शासन किया, लेकिन उसके समय में जो उसका प्रधानमंत्री था बलबन, उसने कुछ हद तक दिल्ली सल्तनत को संभालने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बलबन 1246 से 1266 तक जो है वो प्रधानमंत्री के रूप में नासिरुद्दीन मोहम्मद के समय में कार्य करता रहा, लेकिन 1266 से 1286 तक उसने स्वयं शासन की बागडोर संभाली और दिल्ली सल्तनत के एक महत्वपूर्ण शासक के रूप में भूमिका निभाई थी। जहाँ तक बलबन के आरंभिक जीवन की बात हम बात करते हैं तो वह कुतुबुद्दीन ऐबक की तरह इलवरी कबीले से संबंध रखता था और Iltutmish ने उसे दास के रूप में खरीदा था। बाद में तुर्क चहलगानी का वो महत्वपूर्ण सदस्य बना और रजिया सुल्ताना के समय अमीर शिकार के पद पर उसे नियुक्त किया गया था। बहराम शाह शाह ने उसे जो है वो सूबेदार नियुक्त किया था रिवाड़ी और हांसी का, और मसूद ने उसे जो है वो अमीर ए हाजिफ, जो कि एक नया पद तत्कालीन दिल्ली सल्तनत में क्रिएट किया गया था, उसके ऊपर उसकी नियुक्ति की गई थी। साथ में चूंकि उसने मंगोलों के आक्रमण को डिफ्यूज़ किया था, मंगोलों के आक्रमण को निरस्त किया था, इसलिए उसे जो है वो प्रोत्साहित होकर के नासिरुद्दीन मोहम्मद ने उसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया था और 1246 से 1266 ईस्वी तक जो है बलबन शासन के रूप प्रधानमंत्री के रूप में जो शासन करता रहा।
बलबन के दो कार्यकालों का यहाँ हम विशेष रूप से उल्लेख करेंगे। एक तो एज ए प्रधानमंत्री के रूप में 1246 से 1266 के रूप में, और दूसरा जो है वो एज ए रूलर 1266 से 1286 के मध्य। सबसे पहले हम प्रधानमंत्री के रूप में बलबन के कार्यों का जो है वो यहाँ संक्षिप्त उल्लेख करते हैं। सबसे पहले सप्रेशन ऑफ द खोखर्स। 1246 ईस्वी में बलबन ने जड़ तथा झेलम की नदी के मध्य जो अनसिविलाइज्ड बर्बर जाति के जो खोखर थे, जो कि अक्सर लूटपाट करते रहते थे, सैनिकों को तंग करते रहते थे, सैनिक छावनियों पर आक्रमण करके उनके सामान को लूटते थे, व्यापारियों को लूटते थे, उनके ऊपर जो है वो सैनिक आक्रमण करके 1246 में उनके उनको लगभग शांत कर दिया, समाप्त कर दिया। ये बलबन की प्रधानमंत्री के रूप में एक उपलब्धि आप मान सकते हैं। दूसरा है suppression of the Hindu rulers of Doab. Doab के जो हिंदू शासक थे, जिसमें कि महत्वपूर्ण रियासतें आप उल्लेखित कर सकते हैं, रणथंभौर है, ग्वालियर है, चंदेरी है, मालवा है, कालिंजर है। ये चूंकि इल्तुतमिश की मृत्यु के पश्चात लगभग स्वतंत्र रूप में जो है वो कार्य करते थे और जो नजराना है, वार्षिक कर है, वो नहीं सौंपते थे। रजिया जो सुल्ताना थी उन पर नियंत्रण करने में सफल नहीं हो सकी थी, इसलिए बलबन ने उन पर आक्रमण करके उन्हें अपने अधीन किया और वहाँ से विशाल धन जो है उसे प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है मेवातियों का दमन। मेवाती दिल्ली और दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में रहते थे, अक्सर लूटपाट करते रहते, उत्पात मचा रहते थे, इसलिए 1248 में और 1255 ईस्वी में बलबन ने सेना सहित जो है वो उनके ऊपर आक्रमण किया और उनके जो महत्वपूर्ण नेता थे उनको मृत्यु के घाट उतार दिया। इसलिए दिल्ली और दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में शांति स्थापित करने में सफलता प्राप्त की थी। नेक्स्ट है जो उसके षड्यंत्रकारी थे, उसके विरुद्ध में कार्य करते थे, suppression of his conspirator. Masood और नासिरुद्दीन मोहम्मद के समय में विशेष करके यामुद्दीन रेहान जो था उसने बलबन के विरुद्ध षड्यंत्र करना प्रारंभ किया था। इन दोनों शासकों के कान भरने प्रारंभ किए और बलबन को बारह सौ तिरपन ईस्वी में प्रधानमंत्री के पद से जो है वो हटा दिया गया था। उसे हांसी और रिवाड़ी की जो जागीरें हैं वहाँ पुनः आना पड़ा था, वहाँ पुनः नियुक्त किया गया था। लेकिन बाद में जब दिल्ली दरबार में षड्यंत्र बढ़ते चले गए और इस बात का नासिरुद्दीन मोहम्मद को एहसास हुआ तो उसने बारह सौ पचपन, बारह सौ चौवन ईस्वी में वापस उसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया और रेहान को जो है वो प्रधानमंत्री के पद से हटा दिया गया था। नेक्स्ट है suppression of the of Kutlug Khan.
कुतलू खान अवध का सूबेदार था और उसने सुल्तान की विधवा पत्नी से विवाह करके गद्दी प्राप्त करने की मंशा रखता था। उसने रेहान के साथ षड्यंत्र करके बलबन के विरुद्ध जो है वो योजना बनाई थी 1255 ईस्वी में और दिल्ली पर आक्रमण करने का भी जो उसने प्रयास किया था, लेकिन इस योजना को कार्यान्वित होने से पहले ही बलबन ने इसे निरस्त कर दिया था। रेहान को मृत्यु के घाट उतार दिया और कुतलुग को जो है भाग करके Sirmour की पहाड़ियों में शरण लेनी पड़ी थी। नेक्स्ट है रिवोल्ट ऑफ किशलू खान। किशलू खान बलबन का ब्रदर था और उसे मुल्तान तथा उच्च का सूबेदार नियुक्त किया गया था। उस समय मंगोल के आक्रमण का भय उत्तर पश्चिम सीमा से अक्सर बना रहता था और किशलू खान ने मंगोलों के साथ षड्यंत्र रच करके बलबन पर आक्रमण करने की योजना बनाई थी। पंजाब पर उसने आक्रमण भी किया था और ब्यास नदी तक के क्षेत्र को विजित करने में सफलता भी प्राप्त की थी, लेकिन बलबन ने विशाल सेना भेज करके किशलू खान को पराजित किया और किशलू खान को अंततः भाग करके ईरान में शरण लेनी पड़ी थी। नेक्स्ट है suppression of the revolt of Ruhelkhand. जो रुहेलखंड का क्षेत्र है जिसमें कि विशेष करके अवध और कारिहार का क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है। बारह सौ उनसठ ईस्वी में वहाँ पर विद्रोह हुआ था और दिल्ली सल्तनत की अधीनता स्वीकार करने से मना किया था। इसमें कनौज तक के जो क्षेत्र हैं वे रुहेलखंड ने आक्रमण करके विजित किए थे। बलबन ने विशाल सेना भेज करके रुहेलखंड के विद्रोह को दबा दिया और वहां पर शांति स्थापित करके वार्षिक नजराना देने के लिए उन्हें बाध्य किया था। नेक्स्ट है मंगोलों के आक्रमण को रोकने की दिशा में उठाए गए कदम। यद्यपि जो नॉर्थ वेस्टर्न ये जो रीजन है, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जिसको आप कहते हैं, यहाँ से मंगोल मध्य एशिया से आक्रमण करते थे और इस सीमा को सुरक्षित करना अत्यंत आवश्यक था। प्रधानमंत्री के रूप में भी बलबन ने जो है वो यहाँ पर महत्वपूर्ण किलों का निर्माण करवाया और जो प्राचीन किले थे उनको जीर्णोद्धार करवाया, रिनोवेट करवाया। यहाँ पर जो है साहसी सूबेदार और आर्मी कमांडर नियुक्त किए ताकि सैनिक छावनियों में विशेष रूप से सुरक्षित सुरक्षा के दृष्टि से कदम उठाए जा सके। तो ये महत्वपूर्ण जो कदम थे बलबन के प्रधानमंत्री के रूप में थे। अब बात करते हैं बलबन के शासक के रूप में जो कार्य थे। बलबन के शासक के रूप में जो कार्य हैं विशेष करके वो पॉलिसी ऑफ आयरन एंड ब्लड की पॉलिसी मानी जाती है। लोह तथा रक्त की नीति बलबन की मानी जाती है और उस नीति पर जो है वो कार्य करके उसने दिल्ली सल्तनत को सुदृढ़ करने का प्रयास किया था। बारह सौ छियासठ में नासिरुद्दीन मोहम्मद की मृत्यु के पश्चात वो दिल्ली का शासक बना और बारह सौ छियासी ईस्वी तक उसने जो है वो शासन किया था। जो policy of blood and iron है उसकी कौन कौन सी महत्वपूर्ण विशेषताएं थी? सबसे पहली विशेषता हम बात करते हैं डिस्ट्रक्शन ऑफ चहलगानी। यद्यपि बलबन खुद जो है वो चहलगानी या तुर्क चालीसा जिसको आप कहते हैं उसका महत्वपूर्ण सदस्य रह चुका था, लेकिन जब वो शासक बना तो उसने तुर्क चहलगानी को समाप्त कर दिया। मलिक बकबाद जो था बदायूं का सूबेदार था और तुर्क चहलगानी का महत्वपूर्ण सदस्य था, उसको आम लोगों के सामने फांसी दी गई थी। हैवात खान को जो कि अवध का नवा सूबेदार था उसको भी पब्लिकली जो है वो एग्जीक्यूट किया गया था। शेर खान जो कि भटिंडा का सूबेदार था उसे जहर दे करके मृत्यु के घाट उतार दिया था। और साथ में जो ये तुर्क चहलगानी के सदस्य थे, सूबेदार थे, उनके ऊपर परस्पर वैवाहिक संबंध स्थापित करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। अर्थात जो चहलगानी है या तुर्क चालीसा जिसको आप कहते हैं वो लगभग समाप्त कर दिया, बलबन ने उसको क्रश कर दिया था। नेक्स्ट है suppression of revolt of Bengal. Bengal में तुगरिल तुगरिल खान जो था उसने स्वतंत्रता घोषित की थी और लखनऊ बलबन के समय में विद्रोह का केंद्र बन चुका था। बलबन ने मलिक मकदीर को विशाल सेना सहित आक्रमण करने के लिए बंगाल पर भेजा। तुगरिल को कैप्चर करके मृत्यु के घाट उतार दिया और मलिक मकदीर को जो है तुगरिल कुश की उपाधि से नवाजा था। नेक्स्ट है suppression of Mewatis and Kutlehar. इससे पहले जो प्रधानमंत्री के रूप में भी मेवातियों और कुटलेहर पर जो आक्रमण बलबन कर चुका था, लेकिन जब वो शासक बना तो उसने पुनः दिल्ली को मेवातियों से मुक्त करने का निश्चय लिया और मेवातियों को पकड़ करके हजारों की संख्या में मृत्यु के घाट उतारा था। दुआब और कुटलेर का जो क्षेत्र है वहाँ पर भी उसने शांति स्थापित की और वहाँ के जो विद्रोही शासक थे, विद्रोही जो राजा थे, उनको अपने अधीन करने में सफलता प्राप्त की थी। नेक्स्ट है मंगोलों के प्रति सख्त और स्ट्रॉन्ग हार्ड नीति जिसको हम कह सकते हैं, मजबूत नीति कह सकते हैं। बलबन ने बारह सौ उनासी ईस्वी में भटिंडा, सिरसा, अभोर और भटनेर जो कि ये सीमांत राज्य थे, वहाँ पर महत्वपूर्ण सैनिक छावनियां स्थापित की और साथ में उन साहसी सूबेदारों और साहसी सेनापतियों की नियुक्ति की जो कि उत्तर पश्चिमी सीमा को सुरक्षित रख सके।
बारह सौ पिचासी ईस्वी में जो मंगोल का आक्रमण हुआ, उस मंगोल के आक्रमण को निरस्त करने में सफलता प्राप्त की थी। उसने शेर खान, बुगरा खान और मोहम्मद खान जो कि उसके पुत्र थे, उनको उसने इन सीमांत प्रदेशों में सेनापति और सूबेदार के रूप में नियुक्ति की थी। लाहौर है, मुल्तान है और दीपालपुर है, ये मोहम्मद खान के अधीन सौंपा गया। सिरसा है, समाना है और उच है, ये जो है बुगरा खान के अधीन सौंपा गया था। और अट्ठारह हजार घुड़सवार जो है वो यहाँ पर उत्तर पश्चिमी सीमा की सुरक्षा के लिए रखे गए थे। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि उसने ना केवल किलों का निर्माण करवाया, किलों का जीर्णोद्धार कराया, बल्कि मुगलों के प्रति एक ऐसी सुरक्षात्मक नीति का अनुसरण किया ताकि मंगोल जो है वो भारतीय सीमा में प्रवेश ना कर सके। नेक्स्ट है रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ आर्मी। बलबन ही था जिसने दीवान अर्ज जो कि सैनिक विभाग था उसकी स्थापना की थी। इससे पहले जो इल्तुतमिश था या ऐबक था, उन्होंने परमानेंट विभाग जो है वो सेना का स्थापित नहीं किया था। बलबन ने दीवान अर्ज स्थापित किया। दाग तथा चेहरा नामक प्रथा जो है वो सेना में लागू की, अर्थात branding of horse and description of जो सोल्जर्स थे उनको रखना प्रारंभ किया और सैनिकों को जो वेतनमान है वो नगद देना प्रारंभ किया। उसने जागीरें नहीं दी, किले हैं उनका जीर्णोद्धार करवाया, नए किले भी स्थापित करवाए, सेना की ट्रेनिंग करवाई, प्रशिक्षण करवाया और जो बूढ़े सैनिक हो चुके थे उनके स्थान पर नए सैनिकों की भर्ती करवाई। बूढ़े सैनिकों को जो है वो रिटायर किया, सेवानिवृत्त किया, ताकि सेना में कोऑर्डिनेशन हो, सेना में एफिशिएंसी हो और सेना में ट्रेनिंग के माध्यम से जो है वो सेना में सुधार किया जा सके। ये महत्वपूर्ण कदम भी बलबन ने अपनी लोह तथा रक्त नीति के तहत उठाए थे। नेक्स्ट है जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स बलबन ने उठाए थे। सबसे पहले तो उसने सेना का और प्रशासनिक दृष्टि से केंद्रीकरण किया, अर्थात सारी शक्तियां अपने हाथों में केंद्रित कर ली। केंद्रित करने के पश्चात उसने महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्तियां स्वयं की और जो वजीर के पास वित्तीय शक्तियां थी और साथ में जो सैनिक शक्तियां थी उसको भी वापस ले लिया। उसने सूबेदारों को निरंतर जो है वो स्थानांतरित करना प्रारंभ किया ताकि एक स्थान पर रह करके वो अपनी शक्ति को मजबूत ना कर लें, और साथ में जो गुप्तचर व्यवस्था है उसको मजबूत किया ताकि सारी जो खबरें हैं, सारी सूचनाएं हैं सुल्तान तक पहुंच सके। उसने निष्पक्ष न्याय व्यवस्था को स्थापित करने का प्रयास किया और जो अपराधी थे उन पर जो है वो उसने शारीरिक दंड और कठिन कठोर दंड जो व्यवस्था है उसको लागू किया ताकि राज्य में शांति स्थापित हो सके, आपराधिक तत्वों पर जो है अंकुश लगाया जा सके। नेक्स्ट है re establishment of grand royal darbar. जो इल्तुतमिश के पश्चात दिल्ली दरबार की अवनति हुई थी, उस को भरपाई करने के लिए, दिल्ली दरबार की पराकाष्ठा को पुनर्स्थापित करने के लिए बलबन ने जिल इलाही की व्यवस्था की, अर्थात स्वयं को इस ईश्वर का प्रतिनिधि धरती पर कहा। सिजदा और पायबोस जैसी व्यवस्थाएं लागू की। सिजदा होता है झुक करके सलाम करना, हाथ ऊपर उठा करके, और पायबोस है जमीन पर लेट करके सुल्तान के पांव को चुम चुमना। इस प्रकार की व्यवस्था प्रारंभ की। उसने जो पारसी त्यौहार था नरोज, विशेष करके जो ईरान में मनाया जाता था, उसको मनाना यहाँ पर भी प्रारंभ किया और स्वयं को अफरासियाद वंश से संबंधित बताया ताकि जो है वो अपनी वैधानिकता को सिद्ध किया जा सके। उसने जो खलीफा है उसके नाम को अपने सिक्कों पर खुदवाया ताकि लोगों के मध्य में धार्मिक जो एक संस्कार है, सॉरी धार्मिक जो एक भय है उसको उत्पन्न किया जा सके। और उसके जो अटेंडेंट थे वो एक स्पेशल ड्रेस में जो है वो रहते थे और दिल्ली दरबार में जो भी व्यक्ति अटेंड करना चाहता था, जो भी अपनी फरियाद लेकर के जाना चाहता था, उसे एक जो निर्धारित की गई पोशाक है उसमें ही दिल्ली दरबार में जो वो अनुमति थी प्रवेश होने की। और साथ में उसके जो बॉडीगार्ड थे बलबन के, वो अपने हाथों में नंगी तलवारें लेकर के उसके इर्द गिर्द रहते थे और अक्सर अल्लाहू अल्लाहू के जो है वो नारे लगाते थे ताकि लोगों के मध्य में बलबन का भय स्थापित किया जा सके। So this is all about the policy of blood and iron. आपके लिए जो आज असाइनमेंट है, आपने क्या करना है, बलबन की लोह तथा रक्त की नीति की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या थी उसको संक्षिप्त में सॉल्व करना है, हल करना है, अटेम्प्ट करना है और ग्रुप में पोस्ट करना है। I am repeating again, that assignments of the day is what were the main features of the policy of blood and iron of Balban, describe briefly. So have a good time, have a nice day.